इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. आज मैं बात करूंगा उन पांच INDICATIONS की जो आपकी mental health से रिलेटेड हैं, जो इस चीज को इंडिकेट करते हैं कि शायद आपको एक मनोवैज्ञानिक डॉक्टर को दिखाने की जरूरत है। ये कुछ ऐसी प्रॉब्लम है जो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस पर ध्यान दें और इसको सीरियसली देखें। नाउ, जहां तक फिजिकल हेल्थ का सवाल है, आप बहुत ज्यादा सचेत रहते हैं। आप रोज मॉर्निंग वॉक पर जाते हैं, आप जिम जाते हैं, आप रनिंग करते हैं, ये सब चीजें आपकी जो फिजिकल हेल्थ, हेल्थ है उसको ठीक रखती हैं। लेकिन आपको समझने की जरूरत है कि आपकी जो mental health है या brain की हेल्थ है वो इक्वली इंपॉर्टेंट है। बहुत लोग mental health को बहुत जो सिम्टम्स हैं उनको लाइट ले लेते हैं और अल्टीमेटली प्रॉब्लम में एंटर करते हैं जो शायद सही नहीं है। बहुत लोगों का ऐसा सोचना है कि जो mental health है वो हेल्थ इशू है ही नहीं, एंड उसको लगातार इग्नोर करते हैं, उनका कोई ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं और उसके जब सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस सामने आने लगते हैं तब उससे परेशान रहते हैं। नाउ साइंस ऐसा मानती है कि आपकी फिजिकल हेल्थ जितनी इंपॉर्टेंट है, mental health उतनी ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप उसको ध्यान नहीं देंगे तो आपको अल्टीमेटली एंजाइटी होगी, स्ट्रेस के सिम्टम्स आने लगेंगे एंड बहुत सारे दूसरे सिम्टम्स आने लगेंगे। और अगर आप स्ट्रेस एंड एंजाइटी को कंट्रोल नहीं करेंगे, उनको एड्रेस नहीं करेंगे, उनको ट्रीट नहीं करेंगे, तो अल्टीमेटली एक ऐसी स्टेज आएगी कि आपको डिप्रेशन जैसी प्रॉब्लम डेवलप हो जाएगी, जिसे कहते हैं एंडोजेनस डिप्रेशन। नाउ आप उनको कैसे ध्यान दें कि ऐसे क्या सिम्टम्स हैं जो वास्तव में आपको एक मनोचिकित्सक को दिखाने की जरूरत है या आपको एक मनोवैज्ञानिक डॉक्टर को दिखाने की जरूरत है। नाउ नंबर वन, अगर आप समझते हैं कि आपका जो बिहेवियर है वो बहुत ओवरवेलमिंग है, इन द सेंस कि आपको छोटी-छोटी चीजों पर बहुत डर और या एकदम स्ट्रेस हो जाती है। आपकी सेक्रेटरी ने आपको फोन दिया कि ये फोन आया है, आपको एक फियर डेवलप हो जाता है। आपके असिस्टेंट ने आपको एक कागज दिया कि कागज देखिए, यहां से कागज आया, आपको एक फियर हो जाता है। जो काम है वही आपको घबराहट या फियर लेके आता है। ये ओवरवेलमिंग बिहेवियर है जो इस चीज का संकेत देता है कि ये मेंटल इश्यू है, इसको आपको करेक्ट करने की जरूरत है। और अगर आप खुद करेक्ट नहीं कर पाते हैं तो आपको एक मनोवैज्ञानिक डॉक्टर को दिखाने की जरूरत है। Now look at the sleep. जो नींद है, नींद में दोनों प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। अगर आपकी नींद कम हो रही है तो यह मनोवैज्ञानिक समस्या है, अगर आपकी नींद ज्यादा हो रही है तो यह मनोवैज्ञानिक समस्या है। आपको लगता है कि आप सोते हैं लेकिन नींद आने में टाइम लगता है तो यह मनोवैज्ञानिक समस्या है। आपको लगता है कि नींद लग जाती है लेकिन टूटती है बार-बार, तो यह प्रॉब्लम है। आपको लगता है कि नींद लग जाती है लेकिन अर्ली मॉर्निंग में खुल जाती है और दोबारा नहीं लगती है, यह समस्या है। तो अगर आप समझते हैं कि स्लीप आपकी ऐसी नहीं है जैसे पहले होती थी, स्लीप आपकी परेशान कर रही है, ये इस चीज का संकेत है कि या तो आपको एंजाइटी परसिस्ट कर रही है या आपको स्ट्रेस परसिस्ट कर रही है, या आपको डिप्रेशन डेवलप हो रहा है। अगर आपको दो हफ्ते से ज्यादा ऐसा लगता है कि सिम्टम्स आपको परेशान करते हैं तो आपको अपने मनोवैज्ञानिक जो डॉक्टर है उसको दिखाने की जरूरत है। Now look at the mood swings. आपको ऐसा लगता है आपका जो मूड है बिना आपके जाने अपने आप कभी खुश रहता है, कभी बहुत इरिटेबल हो जाता है, कभी बहुत उदास हो जाता है। ये साइंस की नजर में कहलाते हैं मूड स्विंग्स। बिना किसी कारण के आपका जो मूड है वो लगातार चेंज होता रहता है, लगातार उदास हो गया, फिर जो ना बहुत खुश हो गया, बहुत इरिटेबल हो गया। अगर इस तरह के सिम्टम्स आ रहे हैं तो इस चीज का संकेत देते हैं कि आपको जो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हैं वो डेवलप हो रही हैं। <coughs> अगर ऐसा है और ये सिम्टम्स दो हफ्ते से ज्यादा चल रहे हैं तो आपको किसी मनोचिकित्सक को दिखाने की जरूरत है, क्योंकि ये अगर आप करेक्ट नहीं करेंगे तो अल्टीमेटली डिप्रेशन जैसी जो प्रॉब्लम है वो आपको डेवलप हो जाएंगी। नाउ अगर आपको लगता है कि आप बिल्कुल होपलेस हैं, इन द सेंस कि आपको लगता है खुद को कि बिल्कुल बेकार हूं मैं, मुझसे तो कुछ नहीं हो पाता है। अगर आपको लगता है कि आप अपनी नजरों में ही बहुत गिरा गिरा महसूस करते हैं या डाउनग्रेड महसूस करते हैं, यह समस्या है। आपको लगता है कि आपकी जो एक सेल्फ एस्टीम होना चाहिए वो नीचे की तरफ है, वो ठीक नहीं है। अगर आपको लगता है कि बार-बार जो आपको भावनाएं आती हैं वो नेगेटिव आती हैं, वो ठीक नहीं है। अगर हम इन सभी चीजों को देखें तो ये जो सिम्टम्स हैं वो डिप्रेशन के सिम्टम्स हैं। अगर ऐसा है तो आपको अपने डॉक्टर को दिखाने की जरूरत है। नाउ अगर आपको लगता है कि आपकी जो भावनाएं या इमोशंस हैं <coughs> आप उन्हें कंट्रोल नहीं कर पाते, इन द सेंस कि कोई भी ऐसी जो ना भावना आई तो आपको क्राइंग एपिसोड्स डेवलप हो, हो जाते हैं, आप उन्हें कंट्रोल ही नहीं कर पाते हैं। आप सोशल जो है आई मीन लोगों के बीच में बैठे हुए हैं, आप कोई बात सुनते हैं और उसका इंपैक्ट आपके आई मीन दिमाग में ऐसा होता है कि आपको क्राइंग एपिसोड्स आते हैं, जबकि बाकी लोगों के ऊपर उसका कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ये जो इमोशंस हैं अगर आप कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं तो ये मनोवैज्ञानिक समस्या है, आपको अपने डॉक्टर से बात करने की जरूरत है, क्योंकि ये कुछ ऐसी समस्या है कि लगातार आपको बार-बार रहेगी तो आपको डिप्रेशन जैसी प्रॉब्लम में लेके जाएगी। इस तरह का जो बिहेवियर है वो अल्टीमेटली डिप्रेशन का इंडिकेशन है। इसके लिए आपको अपने मनोरोग विशेषज्ञ से बात करने की जरूरत है। तो बहुत सारी छोटी-छोटी जीवन में मेंटल ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं जिन्हें हम इग्नोर करते हैं, हम ऐसा मान के चलते हैं कि चलो ये तो ऐसे ही है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन ये जो छोटे-छोटे सिम्टम्स हैं जो मेंटल आई मीन प्रॉब्लम्स के चलते आते हैं, उनको समझिए, उनको पहचानिए। और आपको लगता है कि ये आपको परेशान कर रहे हैं, आपका बिहेवियर ओवरवेलमिंग है, आपका मूड ऊपर नीचे हो रहा है, आप अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, आपको छोटी-छोटी चीजों पर रोना आ जा रहा है, ये छोटे-छोटे सिम्टम्स हैं, लेकिन अगर ये आ रहे हैं तो बिना किसी संकोच के आपको अपने मनोवैज्ञानिक डॉक्टर या आपको मनोचिकित्सक को दिखाने की जरूरत है, क्योंकि छोटी सी दवाइयों से छोटे से आपके परिवर्तन से, थोड़े से आपकी लाइफस्टाइल चेंज से इसे ठीक किया जा सकता है। तो ऐसे क्या सिम्टम्स हैं जो इस चीज को इंडिकेट करते हैं कि आपको शायद मनोवैज्ञानिक डॉक्टर को दिखाने की जरूरत है? इसको समझने में अगर ये वीडियो हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.